अमर्यादित शब्दों का प्रयोग किया, भद्दी भद्दी गालियों को देने का कार्य किया और जो लड़के दो चार थे उन्हें जबरन उठा लेने का काम किया है। जैसे कि सुनने में आया है कि हमारे कुछ साथी हैं बेरोजगार पनेश्वर,आनंद कटिहार और रवि दा इत्यादि, उनको उठाने का काम किया गया है। जो कि भारतीय संविधान आर्टिकल 21 में भी आता है कि आप किसी के जीवन जीने की जो स्वतंत्रता है उसको बाधा नहीं कर सकते। यानी किसी को अगर आपके कारणों से कोई बीमार होता है, किसी की जान जाने की नौबत आती है, तो ऐसे कामों को बंद करना चाहिए। लेकिन आज दुर्भाग्य का विषय है कि रामगढ़ बूढ़ाखाप में जो कंपनी है रोंगटा, जिसका नाम है आलोक स्टील प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, उसके मनमानी से और उसके काम से आज पूरा गांव अस्त व्यस्त है। यानी फिर 1932 खतियान की बात किए, लेकिन जब लड़ने के लिए निकले तो लगा कि झारखंड राज्य का नियति ही लड़ना है, लड़ते लड़ते हम लोग थक हार जाएंगे लेकिन लड़ाई समाप्त नहीं होगी। खैर, उम्मीदें हौसले जीवंत हैं, ना थकेंगे ना हारेंगे, लड़ाई को एक ना एक दिन जीतेंगे। हम ना सही हमारे बार आने वाली पीढ़ियाँ जीतेंगी, लेकिन इस लड़ाई को जीतेंगी। झारखंड में जो दुख है, झारखंड में जो शोषण है, झारखंड में जो जुल्म है, झारखंड में जो अन्याय है, इस लड़ाई को हमें हर हाल में जीतना होगा। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं लाइव के माध्यम से। आप लोग सुने होंगे आ, बहुत सारी कंपनियों में गलत तरीके से जो कंपनी में प्रोडक्ट्स बन रहे हैं उसके खिलाफ ग्रामीणों ने धरना देने का काम किया है। आप जिसमें आपका रामगढ़ जिला के मांडू प्रखंड अंतर्गत एक बूढ़ाखाप गांव है, जहां एक रोंगटा फैक्ट्री है। उस रोंगटा की फैक्ट्री में आयरन और स्पंज का काम होता है और उससे क्या होता है, बहुत सारा काला और जहरीला गैस निकलता है। और उस जहरीले गैस से आ, कुछ साल पहले एक नीरज नाम के लड़के की आंख में घुस गया था और फाइनली उसको आ, कैंसर का रूप लिया और बहुत बड़ा उसका सक माने शरीर फूल गया था। और फाइनली आज एक सप्ताह के पहले उस बच्चे का डेथ हो जाता है। और फिर एक छोटा सा बच्चा जो लगभग पाँच साल का है गांव में, वो भी कहीं ना कहीं कैंसर की चपेट में है। और हम लोग फिर प्रार्थना करेंगे उसके साथ कोई ऐसी घटना ना घटे। लेकिन आप तो आप सोच सकते हैं कि किस प्रकार कंपनी का जो जहरीला गैस निकलता है उससे गांव वालों का जीवन क्षतिग्रस्त हो रहा है, लेकिन इसके बावजूद कंपनी चल रही है, जबकि ऐसी कंपनी को बंद करना चाहिए था। और ये भारतीय संविधान आर्टिकल 21 में भी आता है कि आप किसी के जीवन जीने की जो स्वतंत्रता है उसको बाधा नहीं कर सकते। यानी किसी को अगर आपके कारणों से कोई बीमार होता है, किसी की जान जाने की नौबत आती है, तो ऐसे कामों को बंद करना चाहिए। लेकिन आज दुर्भाग्य का विषय है कि रामगढ़ बूढ़ाखाप में जो कंपनी है रोंगटा, जिसका नाम है आलोक स्टील प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, उसके मनमानी से और उसके काम से आज पूरा गांव अस्त व्यस्त है। यानी आप कुछ टैक्स पेयर के चलते गांव के गांवों को बर्बाद कर रहे हैं। और फिलहाल क्या है कि गांव वालों ने धरना दिया था। धरना के क्रम में आ, महिलाएं चूंकि मोर्चा पर थीं, क्योंकि कानून ये भी है कि रात के बाद शाम होने के बाद महिलाओं को अरेस्ट नहीं किया जा सकता है, इसीलिए रात में जो धरना पर थी केवल और केवल महिलाएं थीं, क्योंकि ये लोग हम टीम का ही हम लोग का निर्देश था, क्योंकि अगर लड़का लोग रात को रहता था तो उन लोग को अरेस्ट कर लेता था। तो महिलाएं थी, तो महिलाओं को जब अरेस्ट नहीं करने सके पुलिस के लोग, तो उन्होंने अमर्यादित शब्दों का प्रयोग किया, भद्दी भद्दी गालियों को देने का कार्य किया और जो लड़के दो चार थे उन्हें जबरन उठा लेने का काम किया है। जैसे कि सुनने में आया है कि हमारे कुछ साथी हैं बेरोजगार पनेश्वर,आनंद कटिहार और रवि दा इत्यादि उनको उठाने का काम किया गया है, जो कि कहीं ना कहीं प्रशासन ने एक रक्षक नहीं भक्षक होने का परिचय दिया है। और सच्चाई आज यही है कि आज पुलिस जो है, भले दो चार लोग ईमानदार हैं उनको आप अच्छा कह सकते हैं, या फिर ड्यूटी या सीनियर के माने पाँव तले दबे हैं उनके हुक्म के तले, लेकिन सच्चाई यही कि पुलिस प्रशासन का मतलब ये कंपनियों की दलाली करना और सत्ता की गुलामी करना। और सत्ता और कंपनी का साठगांठ है, क्योंकि सत्ता के जो विधायक चुन के जाते हैं बहुत पैसा खर्चा होता है और सारा पैसा कंपनियां देती हैं, चाहे जो भी कंपनियां रहे, बड़े बड़े जीएम मैनेजर ये उनको पैसा फाइनेंस करते हैं ताकि उनकी कंपनियों में डिस्टर्ब ना हो, गांव वालों को कंट्रोल में रखे। और उसी का परिणाम आज रामगढ़ में देखने को मिला है। तो रामगढ़ हम लोग पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं, रामगढ़ के सभी साथी आप लोग पहुंचे और जो भी अरेस्ट किए गए हैं उनके साथ खड़े रहें, जो माताएं बहनें धरना स्थल पर डटी हैं उनके साथ खड़े रहें। साथ ये घटना धनगरी बोकारो की आई है। धनगरी बोकारो आप जानते हैं, यहाँ क्या मामला है कि यहाँ उस गाँव की ज़मीन बिहार सरकार ने ली थी जब बिहार में थे यहाँ झारखंड के लोग, और बिहार सरकार ने ज़मीन का ट्रांसफ़र किया बीएसएल को, बीएसएल अथवा सेल को उन्होंने ट्रांसफ़र किया और उसके बाद उन्होंने ज़मीन ट्रांसफ़र किया रेल को। अब बताइए, आप ज़मीन ज़मीन हमारी है, हमने आपको दिया और हमने सरकार को ज़मीन जो बोल के दिया वो काम अभी पूरा ही नहीं हुआ, तो आपने किस आधार पे ज़मीन का ट्रांसफ़र किया? आपने बीएसएल को ट्रांसफ़र किया, बीएसएल ने रेल को ट्रांसफ़र किया, रेल किसी और को ट्रांसफ़र करेगी, लेकिन ज़मीन तो हमारी थी, रैयतों की ज़मीन थी और रैयतों का अभी तक मुआवजा मिला नहीं है। और फाइनली वहाँ भी घरों को तोड़ दिया गया है और बहुत ही बेरहमी से घर लोगों को मैंने ताला बंद करके रखा गया है घरों में। तो ये आज आज़ाद भारत में, लोकतांत्रिक भारत में लोगों के साथ जो तस्वीर देखने को मिल रही है, जो घटना खासकर प्रशासन की, प्रशासन यानी कार्यपालिका की निम्न तबका, वो कहीं ना कहीं गुलामों की भांति कार्य कर रही है। आज अगर कोई लोग ये बात कहते हैं, आज अगर कुछ लोग ये कहते हैं कि नहीं हम लोग ड्यूटी देश सेवा के लिए करते हैं, पुलिस की नौकरियां से देश सेवा के लिए करते हैं, गलत बात है, आप चंद पैसों के लिए करते हैं, जो कि सच्चाई है। हालांकि थोड़ा कड़वी और कठिन बात है, लेकिन हम लोग जी बिल्कुल आकाश बाबू, वहाँ पुलिस ने जो लिखित आवेदन दिया तो उसमें स्पष्ट लिखा था कि जो गांव और कंपनी के बीच वार्ता होगी और अगर वार्ता विफल होती है तो फिर गांव वाले स्वतंत्र है, अपने आंदोलन करेंगे, हम लोग उनको डिस्टर्ब नहीं करेंगे। लेकिन चूंकि पुलिस का मतलब ये आज के डेट में अगर सबसे ज़्यादा जबान से पलटू कोई है तो पुलिस प्रशासन के लोग हैं, नेता लोग पुलिस प्रशासन से आप गए गुजरे हैं। तो आज अगर हरिओम पवार साहब ने कविता बड़ी सुंदर लिखी थी कि डाकू को पैदा करते हैं नेता और पुलिस वाले, तो वही हाल आज राज्य का है। आज अगर एक आम इंसान मजबूरन अगर हथियार उठाएगा, मजबूरन अगर नक्सली बनता है, मजबूरन अगर पहाड़ों में शरण लेता है, तो उसकी दोषी आज ये सिस्टम है। आज जबरन जिनके हम उनके ज़मीनों को छीना जा रहा है, जबरन उन्हें मारा पीटा जा रहा है। तो इसीलिए आज निवेदन होगा आज राज्य के युवाओं से, राज्य के लोगों से कि आज तो लड़ना होगा, एक ऐसी लड़ाई लड़ना होगा जो आने वाली पीढ़ी के अधिकार को सुरक्षित कर सके, आने वाली पीढ़ी को कम से कम संरक्षण दे सके। हमारा क्या है, हम लोग तो आज है कल नहीं रहेंगे, हम लोग भी कहीं ना कहीं जान जोखिम में डालकर ही आंदोलन कर रहे हैं। रिस्की आंदोलन है और रिस्की लाइफ है हम लोग का, लेकिन हम लोग चाहते हैं कम से कम आने वाला पीढ़ी जो है वह कहीं ना कहीं खुशहाल रहे। आज कंडीशन क्या है आप देख सकते हैं, माताओं बहनों के साथ अमानवीय बर्ताव किया जा रहा है जो धरना पर बैठी हैं। भारतीय संविधान आर्टिकल 21 आप सभी जानते हैं, अगर नहीं जानते हैं तो आर्टिकल 21 के बारे में जान लीजिए। आर्टिकल 21 है जीने की स्वतंत्रता, यानी अगर आप बहुत ज़ोर से हॉर्न भी बजा रहे हैं और उस हॉर्न से अगर हमको डिस्टर्ब हो रहा है और हमारे सेहत को नुकसान है तो आपको कानूनी तौर पर हॉर्न को बंद करना होगा। तो ऐसा कंडीशन है भारतीय संविधान में एक आम व्यक्ति की रक्षा के लिए। लेकिन वो कानून केवल और केवल चंद मुट्ठी भर अमीरों के हाथों में जाने के कारण सारे नियमों तार तार हो रहे हैं और एक आम जीवन तहस नहस हो रहा है, लोग दुखी के साथ जीवन यापन कर रहे हैं। तो इसलिए आज सभी को जागने की आवश्यकता है, अपनी लड़ाई को लड़ने की आवश्यकता है। और हम आज स्पष्ट कहेंगे कि अब हमें हम दो हमारे दो की नीति से बाहर आना होगा। एक बच्चा दो एक्स्ट्रा जन पैदा करें जो अन्याय के खिलाफ लड़ सके और उसको बागी पैदा करें कि उसको बचपन से ही उनके कानों में बागी का बागी आंदोलन भरें, उसको बस सिखाएं यही कि तुम्हें लड़ना है, मरना है, और जो अन्याय करे उनके खिलाफ उनको काटना भी है। आज ये दशा है झारखंड के, नहीं तो फिर एक दिन ऐसा आएगा कि गांव के गांव खत्म हो जाएंगे, पूरा चारों तरफ बड़ी बड़ी कंपनियां दिखेंगी और हमारे लोग जो गुलगुलिया लोग, बंजारा लोग भटकते हैं सड़कों पर, आज यहाँ कल वहाँ वही भटकते हुए दिखेंगे। ये कंडीशन, ये नौबत होने वाली है झारखंड के लगभग 25% लोगों की। इसीलिए आज हमें युद्ध के युद्ध की नौबत आ गई है। युद्ध कभी अपनों से भी करना होगा और युद्ध गैरों से भी करना होगा। इस कंडीशन में आज हम लोग खड़े हैं। तो युद्ध से भाग नहीं सकते हैं कि युद्ध ही हमारी झारखंड की नियति है, बिना युद्ध के अब कुछ मिलने वाला नहीं है। बुद्ध का रास्ता झारखंड के लिए सही नहीं होगा। अगर आप बुद्ध के रास्ते पर चलेंगे तो कहीं टाटा के कब्जे में कोई जिला होगा, कोई जिला वेदांता के कब्जे में होगा, कोई इलेक्ट्रो स्टील के कब्जे में होगा और कोई जिला आपका यही रोंगटा फोंगटा कंपनियों के कब्जे में होगा, जिनका एक बित्ता ज़मीन नहीं है साला यहाँ पर। ये राजस्थान गुजरात के सेठ लोग, धनी लोग हैं, इनका एक बित्ता ज़मीन नहीं है। ये लोग आके लीज में ज़मीन लेते हैं, फैक्ट्री खोलते हैं और उस फैक्ट्री से जो धुआं निकलता है उससे हम लोग मरते हैं, उससे जो पानी निकलता है उससे हमारा दामोदर नदी बर्बाद होता है। इनका कुछ नहीं, एक बित्ता ज़मीन नहीं है। ये सबसे अगर आज अगर इस राज्य में सबसे ज़्यादा अगर नुकसानदायक कोई है तो वो पूंजीवाद है, अमीर लोग हैं, उनसे ज़्यादा नुकसानदायक आज कुछ भी नहीं है। इसलिए आज आप सभी से निवेदन होगा, आज के लाइव के माध्यम से यही संदेश दे रहे थे। इससे पहले हम लोग वीडियोज़ के माध्यम से देते थे, आज लाइव की आज बहुत अन्याय के साथ झारखंड में, इसलिए हम लोग चाहे धनगढ़ी का मामला है या बूढ़ा खाप, सबको वहाँ पहुँचे। जोहार झारखंड, जय झारखंड। स्टॉप कर देवे ना अभी करो, ओके हाँ
हम्म। हाँ।
पोस्ट।
पोस्ट वही तो अपना।